नमस्कार, मैं Dr.Jhanak Saklecha. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Happy Hypoxia के बारे में। ये टर्म कोविड पेशेंट में आजकल बहुत कॉमनली यूज़ हो रहा है। Happy Hypoxia सिर्फ नाम के आगे हैप्पी लिखा है, जबकि कोविड पेशेंट में ये एक बहुत डेंजरस कंडीशन है, स्पेशली यंग लोगों के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि हाइपोक्सिया क्या होता है। हाइपोक्सिया वो कंडीशन है जब ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल बहुत कम हो जाता है, जिसकी वजह से कई बार पेशेंट की पूरी बॉडी या फिर डिफरेंट ऑर्गन्स अफेक्टेड होते हैं। नॉर्मली एक हेल्दी पर्सन का ऑक्सीजन लेवल 95 टू 100% के बीच रहता है। अगर पल्स ऑक्सीमीटर में रीडिंग कॉन्स्टेंटली 94 से कम आ रही है तो ये चिंता की बात है, आपकी बॉडी में ऑक्सीजन लेवल कम हो रहा है। जनरली हाइपोक्सिया होने पर पेशेंट को ब्रीथलेसनेस होने लगती है, पैल्पिटेशंस होने लगते हैं, पेशेंट रेस्टलेस हो जाता है, ब्रेन तक ऑक्सीजन सही नहीं मात्रा में नहीं मिल पाता, जिसकी वजह से कई बार पेशेंट को कन्फ्यूजन और फटीग महसूस होती है। बट कोविड में कई पेशेंट्स को कोई भी लक्षण नहीं मिल रहे और एक दिन अचानक से उनकी सांस फूलने लगती है। जब ऑक्सीजन सैचुरेशन देखा जाता है तो वो 80 से भी लो हो जाता है, जो कि एक बहुत डेंजरस कंडीशन है। फिर उन्हें हॉस्पिटलाइज किया जाता है और उनको ऑक्सीजन दी जाती है। इस कंडीशन को कहा जाता है Happy Hypoxia. Means पेशेंट एकदम नॉर्मल रहता है, सारे रूटीन्स करता रहता है, वो कहता है मैं बिल्कुल ठीक हूँ, हेल्दी हूँ, पर उन्हें पता ही नहीं चलता, डिजीज़ उनके अंदर ही अंदर स्प्रेड करती चली जाती है और उनका ऑक्सीजन लेवल भी लो हो जाता है। इस कंडीशन को silent Hypoxia भी कहते हैं। ये एक साइलेंट किलर का काम करता है। पेशेंट खुद को बिल्कुल हेल्दी समझता है, पर एक दिन उनकी परेशानी अचानक से बढ़ जाती है और इवन कई पेशेंट्स की डेथ भी हो सकती है। इसलिए अगर आप कोविड पॉजिटिव हैं विदाउट एनी सिम्टम्स, तो भी आपको आपका डेली ऑक्सीजन लेवल 2 से 3 बार चेक करना है पल्स ऑक्सीमीटर से। पल्स ऑक्सीमीटर एक डिवाइस है जिससे हम ऑक्सीजन लेवल चेक कर सकते हैं। तो अगर आपका ऑक्सीजन लेवल 94 से लो आ रहा है रूम एयर में, तो आपको आपके डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट करना है। बट याद रखिए, पल्स ऑक्सीमीटर यूज़ करते समय आपके फिंगर पे नेल पॉलिश नहीं लगी होनी चाहिए, आर्टिफिशियल नेल नहीं होना चाहिए, साथ ही आपके फिंगर वेट भी नहीं होनी चाहिए। सो, इस पेंडेमिक को अब हमें एक्चुअली सीरियसली लेने की ज़रूरत है। डरने की ज़रूरत नहीं है, बट अवेयरनेस रखने की ज़रूरत है। अगर आपको आपकी बॉडी में कोई भी फिज़िकल और मेंटल चेंजेस लग रहे हैं तो आपको आपका ऑक्सीजन लेवल तुरंत चेक करना है और अपने डॉक्टर से बात करनी है। अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग रखना है और वैक्सीन की डोजेस प्रॉपरली लेने हैं।
आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay home and stay safe. Thank you so much.